Visual merchandising, हम सभी जो है शॉपिंग करने के लिए अलग अलग retail स्टोर्स पे जाते हैं। कुछ लोग जो है हो सकता है कि रोड के किनारे जो शॉप्स होती हैं छोटे मोटे वहाँ पे जाते होंगे, कुछ लोग ठेले से ही परचेज कर लेते होंगे, कुछ लोग जो है मॉल्स में जाते होंगे, बड़े बड़े retail स्टोर्स में जाते होंगे। तो अगर आपने कभी ठेले पर या फिर जो छोटे मोटे लोकल शॉप्स होते हैं वहाँ पर, या फिर आप जो है किसी ब्रांडेड शोरूम में या फिर शॉपिंग मॉल में जाते होंगे तो आपको डिफरेंस दिखता होगा। एक ठेले पर आप देखेंगे तो सारे कपड़े के जैसे कपड़े हैं या फिर कोई लोकल शॉप है तो वहाँ पर सब कुछ मिक्सअप रहता है, क्लियर। वहीं पर लेकिन अगर आप एक वेल प्लान्ड जो retail स्टोर्स होते हैं या फिर ब्रांडेड retail स्टोर होते हैं या फिर शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में आप जाएं या मॉल्स में जाएं तो आप वहाँ पे देखेंगे कि वहाँ पे चीज़ें जो हैं बहुत सही तरीके से अरेंज करके रखी जाती हैं। वहाँ पे लाइटिंग आपको अलग से दिखेगी, वहाँ पे जो है मैनिक्विन्स की यूज़ किए जाते हैं, वहाँ पे जो है म्यूजिक हल्का हल्का सा बैकग्राउंड में चलता रहता है। तो वही चीज़ visual merchandising कहलाती है। जिस तरीके से आप इसमें देख रहे हैं तो बड़े बड़े retail स्टोर्स में, अच्छे जो है शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में, मॉल्स में आप जाते हैं तो इस तरीके से वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर जो गुड्स होती हैं, जिस भी चीज़ का शॉप है तो उसमें जो भी गुड्स होता है, जो भी चीज़ें सेल की जा रही होती हैं, उन सभी को जो है एक अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया जाता है। किनको? गुड्स को। तो वही चीज़ visual merchandising कहलाती है। merchandising का मतलब क्या होता है कि कोई भी गुड्स, कोई भी सर्विसेज जो कि सेल करने के लिए फिर परचेज करने के लिए होती है, तो उसको कैसे प्रेजेंट किया जाता है किसी retail स्टोर के अंदर, उसी को visual merchandising कहते हैं। क्लियर। तो visual merchandising क्या हो गया, इसको हम जो है मर्चेंडाइज प्रेजेंटेशन भी कहते हैं। Clear, also called as merchandise presentation. तो it is the practice in the retail industry of optimizing the presentation of product and services to better highlight their feature and benefit. तो यहाँ पे मेन मोटिव क्या होता है कि जो गुड्स है जिसको हम सेल करना चाह रहे हैं, retail स्टोर है, वहाँ पे जो ऑनर होता है वो उस गुड्स को सेल करना चाहता है, तो उस गुड्स को इस तरीके से प्रेजेंट करता है कि जिससे वो हाईलाइट हो जाए, उसकी फीचर्स, उसकी बेनिफिट्स, और कस्टमर को अट्रैक्ट करे और कस्टमर उसको जो है ट्राई करे और परचेज करने के लिए जो है रेडी हो जाए। तो यही मेन मोटिव होता है visual merchandising का। The purpose of such visual merchandising is to attract, engage and motivate the customer toward making a purchase. तो यहाँ पे क्या है मेन मोटिव कि कस्टमर को अट्रैक्ट करें, उनको एंगेज करें, वो ट्राई करें, वो चेक करें, मोटिवेट हो और फिर फाइनली वो जो है उसको प्रोडक्ट को परचेज कर ले। तो visual merchandising का मेन मोटिव यही होता है। तो visual merchandising मतलब कि मर्चेंडाइज का प्रेजेंटेशन, कैसे retail स्टोर में डिफरेंट डिफरेंट गुड्स को या फिर जो भी सर्विसेज रिलेटेड हैं उनको किस तरीके से प्रेजेंट किया जाता है, कैसे उनको डेकोरेट किया जाता है, कैसे लाइटिंग होती है, क्या बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा होता है, एम्बियंस कैसा होता है, वो सारी चीज़ें visual merchandising में इंक्लूड हो जाती हैं। तो present, arrange and display item in stores and shop windows. तो visual merchandising का क्या मतलब हो गया कि किस तरीके से जो मर्चेंडाइज, जो गुड्स है उनको प्रेजेंट किया जाता है, उनको अरेंज किया जाता है, उनको डिस्प्ले किया जाता है किसी भी स्टोर में या फिर किसी शॉप में या फिर किसी विंडो पे। तो वही चीज़ visual merchandising कहलाती है। तो एलिमेंट्स की बात कर लें कि क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं visual merchandising में, तो देखिए नॉर्मली इसमें जो है चार एलिमेंट्स होते हैं। एक तो स्टोर एक्सटीरियर, यानी कि स्टोर का बाहरी एरिया कैसे दिख रहा है। दूसरा स्टोर लेआउट, लेआउट कैसा है, यानी कि जो आपने अभी पहले टॉपिक पढ़ा होगा लेआउट में कि अलग अलग होता है, लूप लेआउट है, सर्कुलर लेआउट है, तो किस तरीके का लेआउट है। वहीं पे तीसरा है स्टोर इंटीरियर, इंटीरियर कैसा है, यानी कि वहाँ पे एम्बियंस, लाइटिंग, म्यूजिक वो कैसा है, और इंटीरियर डिस्प्ले यानी कि डिस्प्ले कैसे किया जा रहा है, उस ये चार एलिमेंट जो है इंपॉर्टेंट होते हैं visual merchandising में। तो सबसे पहला क्या हो गया, डिस्प्ले, जैसे कि विंडो डिस्प्ले हो गया, या फिर जो है किस तरीके से प्रोडक्ट को दिखाया जा रहा है, लाइटिंग क्या है, मैनिक्विन्स का यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, फ्लोर प्लान क्या है, साइन और ग्राफिक्स का यूज़ हुआ है कि नहीं हुआ है, फर्स्ट फ्लोर पे चाइल्ड्स के लिए, सेकंड फ्लोर पे जो है फीमेल्स के लिए, थर्ड फ्लोर पे मेल्स के लिए, फोर्थ फ्लोर पे जो है आप स्टेशनरी का सामान हो गया या फिर जो है गिफ्ट्स आइटम्स हो गए। तो इस तरीके से फ्लोर प्लान क्या है उसको भी डिज़ाइन करना, कलर कैसा यूज़ कर रहे हैं आप, लाइटिंग कैसी है, म्यूजिक क्या है, टेक्नोलॉजी जो आजकल टाइम पे बहुत सारी अच्छी टेक्नोलॉजी आ रही है उनका यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मैनिक्विन्स जो आप डमी देखते हैं जिनको कपड़े पहना के खड़ा कर दिया जाता है उनको मैनिक्विन्स कहते हैं, तो उनका यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये सारी क्या है, ये एलिमेंट्स होते हैं visual merchandising के। यानी कि जब भी कोई retail शॉप या शॉप ओनर visual merchandising करता है या फिर मर्चेंडाइज को प्रेजेंट करता है तो इन सभी चीज़ों का यूज़ करना पड़ता है उसको। भाई आप खाली कपड़ा रख दिए तो इससे काम नहीं चलेगा, कपड़ा रखिए उसको किस तरीके से मैनिक्विन्स का यूज हुआ है कि नहीं हुआ है, लाइटिंग उस पर अच्छी है कि नहीं है, वहाँ का एम्बियंस अच्छा है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पे इंपॉर्टेंट होती है। प्लस उसमें साइन और ग्राफिक्स उस प्रोडक्ट की डिटेल्स हैं कि नहीं है वो भी मैटर करता है। क्लियर। तो visual merchandising techniques की बात करें कि कैसे कैसे आप जो है visual merchandising कर सकते हैं, किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए खासकर। तो सबसे पहले चीज़ draw attention to merchandise and set ambience with lighting. तो पहली चीज़ की क्या है, मर्चेंडाइज की तरफ अटेंशन क्रिएट करिए, यानी कि उस प्रोडक्ट को इस तरीके से डेकोरेट करिए, इस तरीके से प्रेजेंट करिए कि कस्टमर जैसे ही शॉप में एंटर करे तो पहले नज़र उसके वहाँ पर चली जाए। क्लियर। और उसका एम्बियंस और उसकी लाइटिंग जो है अच्छी होनी चाहिए, जिससे कि उस प्रोडक्ट की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स क्वालिटी अच्छे से वो विजिबल हो। Group product that are commonly bought together, यानी कि जब भी आप visual मर्चेंडाइज कर रहे हैं, यानी कि जब retail शॉप में है, तो जो भी प्रोडक्ट एक साथ जो है परचेज किए जाते हैं उनको हमेशा एक ही जगह पे प्रेजेंट करें। ये नहीं कि जैसे कि आप कपड़े हैं तो कपड़े में आपने शर्ट यहाँ पे मेल का शर्ट जो है आपने सबसे आगे रख दिया और पैंट एकदम पीछे जाके रख दिया। क्लियर। तो ये क्या है, ये ऐसे मत करिए, ग्रुपिंग करिए, यानी कि जो प्रोडक्ट साथ में परचेज किए तो उनको साथ ही में रखिए, शर्ट पैंट एक जगह, फिर किड्स का, फिर फीमेल का, फिर जो है गिफ्ट आइटम, इस तरीके से जो ग्रुपिंग करिए। Use signage to direct and inform customer. Merchandise visual merchandising में जो retail स्टोर्स होते हैं वहाँ पे आपको साइन और जो है वहाँ पे डायरेक्शन देने के लिए जो है कस्टमर को इन्फॉर्म करने के लिए साइनेज का यूज़ करना ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि आपको पता कैसे चलेगा कि कौन से फ्लोर पे चाइल्ड का है, कहाँ पे जो है गर्ल्स का है, कहाँ पे जो है बॉयज़ का है, कहाँ पे जो है गिफ्ट आइटम्स रखे हैं, कहाँ पे टेक्नोलॉजी टेक आइटम रखे हैं, कैसे आपको पता चलेगा, वो साइनेज से ही पता चलता है। Highlight product with point of purchase display, यानी कि जो भी आपको लगता है कि हाँ ये हमारा खास प्रोडक्ट है तो उस प्रोडक्ट को हाईलाइट करिए और उसमें साथ ही साथ उसके फीचर्स को भी जो है वहाँ पे डिस्प्ले करिए कि इस प्रोडक्ट में क्या-क्या फीचर्स हैं। आप जब भी किसी टेक्नोलॉजी के शोरूम में जाते होंगे या फिर retail स्टोर पे जाते हैं तो आप देखते होंगे कि वहाँ पे मोबाइल हो गया, टेलीविज़न हो गया, या फिर कुछ और है, वहाँ पे वो चलते हैं, उनको चला के दिखाया जाता है कि देखिए कैसे कैसे आपको जो है इसमें फीचर्स मिलते हैं, क्या-क्या क्वालिटी होगी, कैसा स्क्रीन क्वालिटी होगा, कैसा ऑडियो क्वालिटी होगा, वो सारी चीज़ें आपको जो वहाँ पे दिखाई जाती हैं। तो that is highlight the product. Connect with customer using seasonal display. यहाँ पे आप देखते होंगे retail स्टोर्स में जैसे समर सीजन है तो समर सीजन में जो समर से रिलेटेड प्रोडक्ट होंगे ना, आप उनको जो है पहले हाईलाइट कर दीजिए, रिसेप्शन पे आप उसको हाईलाइट कर दीजिए, जहाँ पे बिलिंग काउंटर है वहाँ पे हाईलाइट कर लीजिए। सीजनल, विंटर सीजन या सीजन समर सीजन, इस तरीके से जो है उसको हाईलाइट करिए। तो इससे क्या होगा कि कस्टमर एक कनेक्शन बनता है, हाँ ये सीजन चल रहा है और सीजन से रिलेटेड वहाँ पे प्रोडक्ट को हाईलाइट किया गया है। क्लियर। उसके बाद फिर आप जो है प्रोडक्ट से डिस्प्ले को लेकर बात करें तो प्रोडक्ट को आप चाहे प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग डिस्प्ले कर सकते हैं, ब्रांड के अकॉर्डिंग, कलर के अकॉर्डिंग, साइज के अकॉर्डिंग, क्वालिटी और प्राइस के अकॉर्डिंग या एज ग्रुप के अकॉर्डिंग जो है उसको प्रोडक्ट को डिस्प्ले आप कर सकते हैं, यानी कि ग्रुपिंग कहने की बात यहाँ पे हो गई। क्लियर। इसके बाद आप यहाँ पे दो चीज़ें देख रहे हैं, expose customer to the maximum amount of merchandise, यानी कि बहुत बार ऐसा क्या होता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे मर्चेंडाइज होते हैं जो कि कहीं रैक में रखे हैं या फिर कहीं अंदर रख दिए जाते हैं, तो वो क्या होता है उससे कस्टमर इंटरेक्ट ही नहीं हो पाता, उसको कस्टमर वो प्रोडक्ट देख ही नहीं पाता और इस चक्कर में क्या होता है कि जब देखेगा नहीं तो उसका इंटरेस्ट जगेगा नहीं और फिर वो प्रोडक्ट को परचेज करेगा नहीं। तो कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा मर्चेंडाइज को आप जो है एक्सपोज कर सकें, दिखा सकें कस्टमर्स को। वहीं पे यूज़ एम्प्टी स्पेस वाइजली, यानी कि जो भी आपको लगता है कि एम्प्टी स्पेस है उसको वाइजली यूज़ करिए। हो सकता है वहाँ पे जो है किसी कस्टमर का जो है आपने फीडबैक वहाँ पे लगा दिया, कोई कस्टमर प्रोडक्ट लेके गया था, कोई कस्टमर जो है कोई प्राइस जीता है तो उसको जो है आपने उसके टेस्टिमोनियल्स को वहाँ पे शो कर दिया। तो इस तरीके से जो है एम्प्टी स्पेस को भी आप वहाँ पे यूज़ करें, क्योंकि ये डिफरेंट visual merchandising techniques हैं। क्लियर। अब बात कर लें कि रोल क्या है या Importance क्या है visual merchandising का। तो सबसे इंपॉर्टेंट कि help to organise the retail space and help customer to find out they are looking for easily, यानी कि कस्टमर क्या ढूंढ रहा है उसको वो आसानी से पा सके और यहाँ पे जो retail स्पेस होता है उसको आसानी से हम जो है सही तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकें। तो visual merchandising ये जो है इंपॉर्टेंट रोल है इसका कि जो भी retail स्टोर होता है उसको आप सही तरीके से यूज़ कर सकते हैं और कस्टमर को जो चाहिए वो उसको आसानी से दिख सकता है। अट्रैक्ट कस्टमर, बट ऑब्वियस होता है कि जब आप सही तरीके से प्रेजेंट करेंगे, attractive lighting, attractive music, attractive ambience का यूज़ करेंगे तो कस्टमर क्या होगा, वो अट्रैक्ट होगा। इन्फॉर्म एंड एजुकेट कस्टमर, जब आप साइनेज का यूज़ करेंगे तो साइनेज का यूज़ करके जो है कस्टमर को इन्फॉर्मेशन मिलेगी कहाँ पे क्या प्रोडक्ट रखा हुआ है और उसमें जो आपने टैग लगा रखते हैं क्या प्राइसिंग है, क्या क्वालिटी है, क्या साइज है, वो सारी चीज़ें से वो एजुकेट भी होता है। इंक्रीज सेल्स, यानी कि ऑब्वियस सी बात है कि जब कस्टमर अट्रैक्ट होगा, इन्फॉर्म होगा, एजुकेट होगा तो उसका इंटरेस्ट जगेगा और इंटरेस्ट जगेगा तो इससे सेल्स होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। ईज ऑफ शॉपिंग, आसानी से जो कस्टमर्स हैं आसानी से शॉपिंग कर सकते हैं। जब सारी चीज़ें अरेंज रहेंगी, सारी चीज़ें उनको दिख रही होंगी, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन वहाँ दी होंगी तो आसानी से बिना किसी हर्डल के जो है वो शॉपिंग कर सकते हैं। And last but not least, creating and enhancing store image. इससे क्या होगा कि स्टोर की इमेज भी अच्छी होगी। आपने खुद भी देखा होगा कि हाँ चलो उस रेस्टोरेंट में चलते हैं क्योंकि वहाँ का रेस्टोरेंट का एम्बियंस, वहाँ का म्यूजिक, वहाँ की लाइटिंग अच्छी है। तो इस तरीके से आप कहते हो कि वहाँ के retail स्टोर पर चलते हैं, वहाँ पे जो है सारी चीज़ें सीक्वेंस में रखी होती है, अरेंज करके रखी होती हैं, वहाँ पे आसानी से आपको मिल जाएगा। तो ये स्टोर का इमेज भी जो है इससे बनता है और इन्हेंस होता है। इसी तरीके से किसी प्रोडक्ट पे ऑफ चल रहा है, सपोज करें कि आप जो है जो retail स्टोर है वो ऑफ दे रहे हैं fifteen percent off, twenty percent off, तो कैसे पता चले कस्टमर को? तो उसको आप विजुअली डिस्प्ले करिए कि इस प्रोडक्ट पे ये फिफ्टीन परसेंट ऑफ है, अगर आप इस प्रोडक्ट को इतनी क्वांटिटी में परचेज करेंगे तो उस पर जो है इतने परसेंट का डिस्काउंट है, तो उसको भी आपको डिस्प्ले करना ज़रूरी होता है। तो that is visual merchandising role and importance. तो visual merchandising का कहने का मतलब यही है कि किस तरीके से retail स्टोर पे आप अपने प्रोडक्ट्स को, गुड्स को, सर्विसेज को किस तरीके से प्रेजेंट करते हैं जिससे कि कस्टमर अट्रैक्ट हो, ज़्यादा से ज़्यादा retail स्टोर का स्पेस का यूज़ हो और कस्टमर जो है अट्रैक्ट हो, उसको इन्फॉर्मेशन मिले, उसको एजुकेशन मिले और सेल्स इंक्रीज हो। Wish you all the best, keep watching.